Hello my dear learner, I am Manish, your physics teacher. I welcome on physics tutorial. हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि कैसे फोर्स का और प्रेशर का डायमेंशन निकालते हैं। आज हम लोग सीखने वाले हैं work और पावर का डायमेंशन या energy का डायमेंशन हम लोग कैसे निकालते हैं। तो आइए जानते हैं कैसे निकाला जाता है work का डायमेंशन। तो पहले सबसे पहले हम लोग work का डायमेंशन निकालना सीखेंगे। तो देखते हैं कैसे work निकालते हैं। हम लोगों के पास जो फॉर्मूला होता है work के लिए वो होता है work is equal to force into displacement. Work is equal to क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट या ऐसे लिख सकते हैं, फोर्स को एफ से और डिस्प्लेसमेंट को डी से लिख सकते हैं। आ, कई जगह पे एस से भी लिखा हुआ मिल सकता है आपको। तो फोर्स के लिए जो डायमेंशन आया था वो अगर याद हो तो वो होता M L T minus two, और डिस्प्लेसमेंट कहें या डिस्टेंस है तो इस केस में हम लोग क्या लिख लेंगे, एल लिख लेते हैं। इसके लिए डायमेंशन जो होता है वो एल। अब इसको कंबाइनली लिखा जाए तो वो हो जाएगा M L two T minus two. तो ये आ गया हमारा क्या, work का डायमेंशन। तो वह हमें पता होता है कि work ही क्या है, energy है, और energy ही क्या है, work है। इंटरकन्वर्टेबल है, है ना, एक दूसरे से हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं energy को work में और work से energy में। आइए जानते हैं पावर का डायमेंशन कैसे निकालते हैं। तो पावर इज इक्वल टू जो होता है बच्चों formula, work power is equal to होता है work done, work done per unit time, means unit time में work डन कितना हुआ है। तो ये हो गया formula work done by time. और हम लोगों ने अभी अभी जस्ट निकाला क्या कि work का डायमेंशन क्या होता है। तो आप देख सकते हैं work के लिए आया था क्या, एम एल टू और टी माइनस टू, और टाइम के लिए हम लोग यूज़ करते हैं टी, तो इसको कैपिट बड़ी ब्रैकेट के अंदर रख दें। तो इसको अगर हम देखना चाहें तो टी ऊपर जाकर के क्या हो जाएगा, पावर एक और बढ़ जाएगा, है ना। नीचे पावर पॉजिटिव है, ऊपर जाने के बाद इंडिसेस रूल से क्या हो जाता है, एक और पावर ऊपर बढ़ जाएगा। मीन्स इसको ऐसे लिख सकते हैं एम एल टू और टी माइनस थ्री। तो ये आ गया हमारा क्या, पावर का डायमेंशन। तो ये है M L two T minus three, ये है पावर का डायमेंशन। और ये है अपना M L two T minus two, ये है work का या energy का डायमेंशन। और energy चाहे पोटेंशियल energy हो, काइनेटिक energy हो, किसी भी तरह का energy हो, उसके लिए हम लोग यही यूज़ करेंगे, M L two T minus two. Okay, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.